A very very good evening to everybody and welcome to my class on William Shakespeare. आज की जो क्लास है बेसिकली मैं एक सीरीज़ ऑफ क्लासेस शुरू कर रही हूँ। हम एक सीरीज़ कर रहे हैं जिसमें कि हम पूरा का पूरा जो इसमें हमारा सिलेबस है उसको कवर करेंगे। अब मैं ज़रा आपको ये बता दूँ सबसे पहले कि ये जो सीरीज़ है हमारी ये फुल सिलेबस की चलेगी, फुल सिलेबस की चलेगी। इसमें हम सारे टॉपिक्स अपने सिलेबस के कवर करने की कोशिश करेंगे। फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर और लिटरेरी डिवाइसेस के ऊपर तो देखो मैं ऑलरेडी क्लासेस ले चुकी हूँ इसी यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पे, लेकिन अब जो है हमारे जो मेन राइटर्स और ऑथर्स और उनके वर्क्स हैं मैं वहाँ वाले से शुरू करना चाहती हूँ। इन क्लासेस में हम लोग कॉन्टेंट के साथ साथ MCQs भी कवर करेंगे, सब कुछ कवर हो रहा है इसमें। देखिए साथ पहले तो हम सारा कॉन्टेंट वाला पार्ट कवर करेंगे, फिर हम रोज़ क्लास के एंड में 5 to 10 MCQ solve किया करेंगे, जिससे कि आपकी रिवीजन भी हो जाएगी, प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो आप स्टडी भी कर पा रहे हो, आपका रिवीजन भी हो गया और आपका प्रैक्टिस भी हो गया। तो आज की जो हमारी क्लासेस हैं ये फुल बटा फुल इस तरीके से चलेंगी। My name is professor Aishwarya Puri. Good evening everybody, welcome to my class. बहुत अच्छा लग रहा है आप सबको देख के। तो हाँ जी, चलिए सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं हमने अपने कोर्सेज लॉन्च कर दिए हैं। UP TGT PGT के हमारे जो मेन कोर्सेज हैं वो हमने लॉन्च कर दिए हैं। इंग्लिश के हमारे पास दो बैचेस हैं। सिलेक्शन बैच एक तो है, सॉरी उल्टा जा रही हूँ, सिलेक्शन बैच है ये हमारा शुरू हो रहा है 28 जून से। मास्टर्स बैच है ये PGT के लिए है, ये शुरू हो रहा है 22 जून से। इन दोनों के लिए ही जो है आपको 12 से 3 रोज़ हमारे साथ जुड़ना होगा। हमारी वेबसाइट या हमारी एप्लीकेशन पर, हमारी वेबसाइट पे जाकर आप अपने आप को जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप इस कोर्स को जो है अपने साथ आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। एनरोल करने के लिए जो है आपको इसमें जो कूपन कोड यहाँ पे यूज़ करना है वो है Y542। Maximum discount के लिए आपने इस कोड को यूज़ करना है। 78% के करीब करीब आपको जो टोटल डिस्काउंट इस पर मिल जाएगा। तो अब ध्यान रखिए, इसमें मैं पढ़ा रही हूँ, सारा कोर्स कवर करेंगे, रिविजन्स करेंगे, प्रैक्टिसेस करेंगे, टेस्ट कवर करेंगे। टेस्ट कवर करना है तो महापैक लो, उसमें टेस्ट सीरीज़ भी फ्री आ रही है साथ में। इसमें जो है हम लोग प्रैक्टिस सेशंस किया करेंगे। हर 5-6 दिन टॉपिक कवर करने के बाद हफ्ते में एक प्रैक्टिस सेशन रहेगा। तो आपको स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है कि भाई सिलेबस भी कवर करना है, प्रैक्टिस भी करनी है, सोर्सेज भी रखने हैं, कहाँ से पढ़ें, ये करें वो करें, कुछ नहीं करना आपने। वो सारी मेरी सिरदर्दी है, उसको मेरे पे छोड़ दो, वो सब मैं आपको करा दूंगी, कोई टेंशन की बात नहीं है। Pooja has already enrolled, very good. Pooja, discount लिया या नहीं लिया? कोड यूज करके डिस्काउंट लिया या नहीं लिया आपने? अनुभव ने भी एनरोल कर लिया है, पूजा ने एनरोल कर लिया है। तो जितने लोग लेट हो रहे हैं मैं आपको बता दूं, हमारे पास लिमिटेड सीट्स ही हैं इसमें, सिर्फ 500 लोगों की सीट्स हैं इसमें, और फटाफट ये सीट्स ख़त्म होती जा रही हैं। तो प्लीज़ ज़रा डिले मत करना इसमें, ठीक है ना। अनुभव ने भी कर लिया है, very good. Good evening everybody, welcome to my class. हाँ जी, आज की क्लास बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसका रीज़न ये है कि मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट राइटर से अपना जो मेन सिलेबस है, हमारे जितने भी राइटर्स हैं, अगर हम टीजीटी पीजीटी को देखें तो सबसे पहले मैं कॉमन राइटर्स को उठाना चाहती थी जो दोनों में कॉमन रहेंगे, जैसे कि विलियम शेक्सपियर और विलियम वर्ड्सवर्थ। तो आज की जो क्लास है मैंने उस राइटर से शुरू की है जो सबसे जिसका सबसे ज़्यादा लंबा <laughs> सिलेबस खिंचता है हमारे पेपर में, वो है विलियम शेक्सपियर का। दीपाली, आपको क्लास ज्वाइन करनी है तो रूबी, अगर आप डिस्काउंट कोड यूज़ करोगे ना, ये कोर्सेज हमारे तकरीबन कुछ 799 या फिर 9 ऐसे कुछ रेट्स के हैं, लेकिन अगर आप Y542 ये कोड अगर आप यूज़ करते हो तो ये आपका तकरीबन तकरीबन I think 2300 रुपये का कोर्स पड़ जाता है। 2300 रुपये का आपका ये जो कोर्स है आपको 2300 रुपये का पड़ेगा। बहुत ही सस्ता है, बम्पर डिस्काउंट पे मिल रहा है, इससे सस्ता कुछ होगा नहीं, तो ले लो ज़रा, ठीक है। हाँ जी, 2300 का पड़ेगा अप्रॉक्सीमेटली, 2200-2300 रुपये का। तो ज़रा सबके सब जो है एनरोल कर लें और कोड यूज़ करना मत भूलना डिस्काउंट के लिए, वरना ये 7-8 हज़ार का पड़ जाएगा। डिस्काउंट कूपन नहीं यूज़ किया ना तो 7-8 हज़ार का पड़ जाएगा। ये चूना मत लगवा लेना, कूपन कोड ज़रूर यूज़ करना अपना। हाँ जी, ये मेरी शक्ल याद रखना, ठीक है, मेरी शक्ल याद रखना। Courses UP PGT TGT English, okay. Grammar भी इंक्लूडेड है, निधि मैम पढ़ाएंगे, निधि मैम जो है वो ग्रामर पढ़ाएंगे, मैं लिटरेचर पढ़ाऊंगी, दोनों कवर्ड है। पूरा इंग्लिश आपका एक इससे कवर हो जाएगा, comprehension passage, writing, usage, tenses, ये वो ब्ला ब्ला सब कवर होगा। लिटरेचर पूरा मैं कवर कराऊंगी, ओके। चलो अब फटाफट से जुड़ जाओ मेरे साथ, फटाफट से जुड़ जाओ मेरे साथ। अब काम शुरू करते हैं। आज का जो टॉपिक है वो इतना इम्पॉर्टेंट है, चाहे आप यूपी का टीजीटी ले लो, चाहे आप यूपी का पीजीटी ले लो, केवीएस का एग्ज़ाम ले लो, DSSSB ले लो, आरपीएससी ले लो, यूजीसी नेट जेआरएफ ले लो, इन सभी टॉपिक्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो कवर हमने करना है वो है on the topic of William Shakespeare. अब विलियम शेक्सपियर के जिस तरीके के क्वेश्चंस नेट में आते हैं और जिस तरीके के क्वेश्चंस यूपी टीजीटी पीजीटी में आते हैं, उनकी अप्रोच अलग चलती है। अब वो अप्रोच डिफरेंट कैसे है मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले तो बायोग्राफिकल इन्फॉर्मेशन, विलियम शेक्सपियर की बायोग्राफिकल इन्फॉर्मेशन यूपी टीजीटी पीजीटी में आती है। तो आप में से जितने लोगों को भी लगता है कि सिर्फ प्ले की समरी पर पढ़ के हम पास हो जाएंगे, ट्रस्ट मी, अगर एक से दो क्वेश्चन भी आ गया इसका तो आप बहुत भारी नुकसान में हो जाओगे, आपका पेपर नहीं क्वालिफाई हो पाएगा। तो आज ज़रा मेरी क्लास के बाद मेरे साथ साथ लर्न करो इस सबको, और क्लास के बाद जो है एक बार रिवाइज ज़रूर कर लेना। ओके, एंड नोट्स बना लो चाहे आज की क्लास से। बायोग्राफी आज यहीं से करके जाओ, कोशिश करो बायोग्राफी आज मेरे साथ यहीं पे कवर कर लो, ताकि इसके बाद टाइम मत वेस्ट करना फिर इन चीज़ों में और ज़्यादा। ओके, चलो शुरू करते हैं। विलियम शेक्सपियर जो है, he is considered as one of the greatest playwrights of English literature. English literature के सबसे ग्रेटेस्ट पोएट इनको माना जाता है। इनका जो बर्थ है वो 23 अप्रैल 1564 में हुआ था। इनकी डेथ का डेट भी सेम है, 23 अप्रैल को ही इनकी डेथ हो गई थी इन 1616। तबीयत खराब होने से हुई थी, एग्जैक्टली अभी तक पता नहीं है एग्जैक्ट क्या हुआ था, लेकिन तबीयत खराब हो गई थी इनकी। और इनका जो बर्थ है वो स्ट्रैटफोर्ड अपॉन एवॉन में है। ये जो है छोटा सा टाउन था, छोटी सी काउंटी थी स्ट्रैटफोर्ड अपॉन एवॉन, उधर का इनका बर्थ है। ओके, कीर्ति डेमो क्लास नहीं है ये है, इधर भी हम जो है सारा एक बार सिलेबस गो थ्रू करेंगे, पर डिटेल में नहीं होगा। क्लासेस कंटिन्यूड रहेगी, क्लासेस एक सीरीज में चलेंगी। आज फर्स्ट क्लास है इस सीरीज की। रोज इसी वक्त, रोज आपको 4 से 5 बजे मैं इसी पेज पे यहीं मिलूंगी। और अब से सीरीज में क्लास शुरू हो गई है। आज हमारी क्लास 1 है, कल इसकी क्लास 2 होएगी, ठीक है ना, सीरीज चलेगी अपनी। हाँ जी, तो इनका जो बर्थ का जो प्लेस है वो है स्ट्रैटफोर्ड अपॉन एवॉन, इसलिए जो है इनको बार्ड ऑफ एवॉन भी कहते हैं। बार्ड यानी पोएट। अब ये ऑल्टरनेटिव टाइटल्स के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं आपके पेपर में। क्वेश्चन आपसे पूछेंगे कि विलियम शेक्सपियर को और क्या क्या बोला जाता था, उनको ऑल्टरनेटिवली किन नामों से जाना जाता था। आपने बताना है। एक तो उनको the bard, the bard यानी the poet, the poet, the bard के नाम से जाना जाता था। स्ट्रैटफोर्ड अपॉन एवॉन में पैदा हुए थे तो बार्ड ऑफ एवॉन के नाम से भी जाना जाता था। और तीसरा, इनको इंग्लैंड का नेशनल पोएट कहा जाता है। इंग्लैंड का नेशनल पोएट भी इनको डिक्लेयर किया गया है। ये सब के सब तीनों नाम आपको याद रखने हैं। अब जो भी क्वेश्चन आपका पूछेंगे वो आपसे क्या पूछ लेंगे, ये तीनों नाम आपको ऑप्शन में दे दिए। एमसीक्यू क्वेश्चन है ना, तीनों नाम आपको क्वेश्चन में दे दिए, एक कोई चौथा रैंडम नाम लगा दिया और आपसे पूछेंगे इसमें से कौन सा जो है, which of the following is not a alternative title for William Shakespeare. तो आपको याद रखना है कि ये सारे के सारे जो हैं उनके नेम्स हैं जो हम कॉमनली उनको इस नेम से बुलाते हैं, बाकी और कोई नेम्स नहीं है जिनको उनसे बुलाया जाए, उनको जिनसे बुलाया जाएगा। तो यहाँ जो है आपका ये टॉपिक क्लियर हो जाना चाहिए, ठीक है। ये गलती मत करना अभी, ये आज जो सीख रहे हो मेरे साथ, ये गलती मत करना। Good evening everybody, welcome to my class.
अनुभव कहते हैं कि बेन जॉनसन, विलियम शेक्सपियर, ये सब लोग एक बार में बैठ के ये लोग बहुत अल्कोहल इन लोगों ने कंज्यूम किया और वहाँ तबीयत ख़राब हो गई थी, उस वजह से शायद इनकी डेथ हो गई थी। एक थियोरी है, ये एग्जैक्टली नहीं कह सकते। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात ये भी है, इनकी डेथ और बर्थ का डेट भी सेम है, 23 अप्रैल 23 अप्रैल। बर्थ हुआ है 1564 में, डेथ हुई है 1616 में। इनके पेरेंट्स का नाम John and Mary, John Shakespeare and Mary Arden Shakespeare. इनके फादर एक ग्लव मेकर थे, ओके, ग्लव मेकर थे, but at the same time काफ़ी सिविक पोजीशंस को भी होल्ड करते थे। यानी जो इनका गांव था, इनकी जो काउंटी थी, वहाँ पे जैसे हमारे यहाँ इंडिया में आज क्या होता है, पंचायतें होती हैं ना, पंचायतों में जैसे आप एक सिविक बॉडी, जो लोकल गवर्नमेंट की बॉडी है, जो लोकल सिविक बॉडी है इंडिया में क्या है वो, ये हमारी पंचायत हैं या फिर शहरों में म्यूनसिपल कमिटीज़ हैं, तो उनकी काउंटी में जो म्यूनसिपल कमेटी टाइप की जो बॉडी, सिविक बॉडी रही होगी, उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट पोजीशंस होल्ड की थी जॉन शेक्सपियर ने। तो इस वजह से जो है इनके पास ऐसे कनेक्शंस और ऐसे रिसोर्सेज थे कि ये अपने बेटे को छोटे होते से ही एजुकेशन, फॉर्मल एजुकेशन प्रोवाइड कर पाए थे। ये रीज़न था कि विलियम शेक्सपियर को वो एक ग्रामर स्कूल में भेज पाए। विलियम शेक्सपियर को छोटे होते से ही फॉर्मल एजुकेशन मिल गई थी, ग्रामर स्कूल में चले गए थे। आज मैं आपको बता दूं, विलियम शेक्सपियर ने अप्रॉक्सीमेटली 14,000 टू 17,000 की रेंज में इंग्लिश में वर्ड्स जो हैं इन्वेंट किए हैं। एक इंसान के पास, good evening Anjali, welcome to the class. यार एक इंसान के पास कितना ही टैलेंट रहा होगा, उसके पास कितने लिटरेरी लैंग्वेज स्किल्स रहे होंगे कि उसने 14,000 से 17,000 वर्ड्स इन्वेंट कर दिए थे इंग्लिश लैंग्वेज के लिए। Pooja, welcome to the class. ठीक है, तो उसका रीज़न क्या था कि उनको छोटे होते से ही ग्रामर स्कूल की फॉर्मल एजुकेशन मिल गई थी उनके फादर की पोजीशन की वजह से। अब जो है उन्होंने बड़े होके शादी की थी 18 साल की उम्र में, 18 इयर्स की उम्र में ही married this girl called Anne Hathaway, जो उनसे उम्र में बहुत बड़ी थी। एन हैथवे जो थी 26 ईयर की थी उस टाइम पे, and she was already pregnant with their first child, so that's when they got married. साथ में मिलके इनके 3 बच्चे थे, they had 3 children. एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि विलियम शेक्सपियर की लाइफ पे एक मूवी भी बनी है हॉलीवुड की, उसमें उनकी जो वाइफ का रोल प्ले कर रही है उस एक्ट्रेस का नाम भी एन हैथवे है। बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है ये कि विलियम शेक्सपियर की लाइफ पे एक हॉलीवुड की मूवी बनी है जिसमें जिस एक्ट्रेस ने उनकी वाइफ का रोल प्ले किया है उसका नाम भी एन हैथवे ही है। She is a very famous award winning Hollywood actress. और विलियम शेक्सपियर की खुद की वाइफ का नाम भी एन हैथवे था। उम्र में उनसे बहुत बड़ी थी and she was always already pregnant when they got married. तो वो खुद बेचारे तब 18 साल के ही थे, लेकिन टोटल में जो है इनके 3 बच्चे हुए।
विलियम शेक्सपियर जो है, कहा जाता है 1592 तक उनके प्लेस पॉपुलर हो गए थे। 1592 तक उन्होंने लंदन में आ गए थे ये। उन्होंने कहा था मैं छोटे शहर में नहीं रहूँगा, मैं लंदन शिफ्ट हो रहा हूँ अपने करियर को ग्रो करने के लिए। वो लंदन शिफ्ट हो गए। तो कहते हैं 1592 तक तो उनके प्लेस पॉपुलर हो गए थे लंदन में। उसके आवाज़ इको हो रही है? किसी और को भी आवाज़ इको हो रही है तो बताइए ज़रा, कोई और भी बताइए अगर दिक्कत ऐसी आ रही है तो। हाँ जी, तो he had already become a very famous playwright by the year 1592। 1593 तक उनकी पोएम्स पब्लिश हो गई थी। उनकी जो इनिशियल पोएम्स जो उन्होंने लिखी हैं, they are Venus and Adonis, okay, and the Rape of Lucrece. ये दोनों पोएम्स जो हैं एक एक साल के गैप पे आई हैं। वीनस एंड एडोनिस उन्होंने लिखी 1593 में, उसको पब्लिश करा दिया था साथ के साथ। नेक्स्ट ईयर उनकी फेमस पोएम आई है the rape of Lucrece 1594 में। ओके, तो ये जो दोनों इनकी बहुत ही फेमस पोएम्स हैं इनिशियल ईरा की। तो शेक्सपियर लंदन आते ही उन्होंने जो है पूरे लंदन में तहलका मचा दिया था अपने लिटरेरी स्टाइल से। ओके, बीच बीच में हो रही है आवाज़ को? सारे सब्जेक्ट्स हैं जी, एक बार हमारे adda247 की वेबसाइट पे जाके देखो, सारे सब्जेक्ट्स हैं हमारे पास आपके लिए। हाँ जी, उन्होंने अपनी ये जो पोएम्स हैं, उन्होंने अपनी ये पोएम्स किसको डेडिकेट की थी? Henry Wriothesley, Earl of Southampton. इनका नाम आपने याद रखना है। कुछ लोग कहते हैं इनका अफेयर भी था इनके साथ, कुछ लोग कहते हैं इनके बीच में जो है अफेयर भी था। Henry Wriothesley Earl of Southampton को डेडिकेट करके उन्होंने ये पोएम्स लिखी थी। कई लोग कहते हैं कि उनके जो सॉनेट्स हैं 154 सॉनेट्स, उसमें से फर्स्ट इनिशियल 127 सॉनेट्स भी इन्हीं को डेडिकेटेड हैं, कई लोग ऐसा कहते हैं, पर जो भी है चलिए। हाँ जी, चलिए, तो ये इंपॉर्टेंट कुछ बायोग्राफिकल इंफॉर्मेशन मैं आपको बता रही थी। आगे चलते हैं। Shakespeare also became an establishing member of a very famous English drama troupe. Drama troupe यानी ड्रामा की टोली, वो एक्टर्स जो मिलके ड्रामे करते थे, प्लेस करते थे। तो उसका नाम क्या था? Lord Chamberlain's man. उन्होंने लॉर्ड चेम्बरलेन्स मैन की इस्टेब्लिशिंग की और उसके फेमस प्लेराइट बने, उसके एक्टर भी बने। इसका नाम जो है बाद में किंग्स मैन चेंज कर दिया था। इसका नाम बदल के बाद में 1603 में जब एलिजाबेथ the first की डेथ हुई और जेम्स the first king बने इंग्लैंड के, तो उन्होंने किंग जेम्स the first को ऑब्लाइज करने के लिए इसका नाम 1603 में किंग्स मैन कर दिया था। और 1594 में तक जो है वो ऑलरेडी सारे अपने plays exclusively Lord Chamberlain's Men के साथ ही परफॉर्म कर रहे थे। ध्यान देने वाली बात है, शेक्सपियर बहुत ही एक्टिवली प्लेज प्रोड्यूस कर रहे थे। एवरेज हर साल 2 प्ले लिख रहे थे।
एवरेज वो हर साल में 2 प्लेस प्रोड्यूस कर रहे थे। बहुत से प्लेस उनके आज भी हमारे पास हैं नहीं, बहुत ही कम पीरियड के लिए उन्होंने लिखा है, बट हम कहते हैं कुछ प्लेज उनके लॉस्ट प्लेस भी हैं जो आज उनके हमारे मैन्यूस्क्रिप्ट्स हमारे पास नहीं हैं, लेकिन जो जो मैन्यूस्क्रिप्ट्स हमारे पास हैं उनको हम जानते हैं, उनको हम आज पढ़ते हैं। Now it is suggested by 1592 his plays had already started performing successfully on the London stage. ये तो मैंने आपको अभी बता दिया था। 1599 he along with other actors in his troupe established the Globe. 1599 में रिवर थेम्स के बैंक पे, रिवर थेम्स मेन रिवर है लंदन सिटी की, रिवर थेम्स के बैंक पे उन्होंने ये एक थिएटर बना दिया था जिसको कि क्या बोलते हैं, the globe. The globe के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता दूं, ये बना था 1599 में। 1613 में इसमें आग लग गई थी, 1614 में रिकंस्ट्रक्ट हुआ, 1642 में प्यूरिटैनिकल अटैक से शट डाउन हो गया था। फाइनली जो है इसको रिकंस्ट्रक्ट किया गया। रिकंस्ट्रक्ट कब किया गया वो मैंने क्वेश्चंस में आगे डाला है, वो मैं आपसे तब डिस्कस करूंगी। तो ये सारे के सारे ईयर्स एक बार ज़रा फिर से मेरे साथ देख लीजिए। The globe को इस्टेब्लिश करने वाले कौन थे? विलियम शेक्सपियर। अपने ही drama troupe Lord Chamberlain's Men के और एक्टर्स के साथ मिलके उन्होंने इसको बनाया। 1613 में उनका प्ले चल रहा था हेनरी the eighth के नाम से, हिस्ट्री प्ले था। उसकी परफॉर्मेंस में एक कैनन फायर होती है, एक तोप में से एक गोला निकलता है, वो छत पे जाके लगता है, उससे आग लग जाती है। 2 घंटे में पूरा प्ले जो है, पूरा थिएटर जल के राख हो जाता है। क्यों? क्योंकि लकड़ी का बना हुआ था। Okay, it was made from wood. तो अगले साल उसको रिकंस्ट्रक्ट करा देते हैं 1614 में। 1614 में, 1613 में इसके जलने से कुछ टाइम पहले ही शेक्सपियर रिटायर भी कर जाएंगे फ्रॉम the literary scene. 1616 में उनकी डेथ हो जाएगी। 1642 में पूरे इंग्लैंड में ऐसी पॉलिटिकल सिचुएशन बन जाती है, एक रिलीजियस ग्रुप है क्रिश्चियंस का जिनको कि कहते थे प्यूरिटन्स, उन्होंने कहा कि सारे इंग्लैंड के थिएटर्स को बंद कर दो, ये अनएथिकल है, इमोरल है। तो उनके प्यूरिटैनिकल अटैक्स की वजह से 1642 में सारे इंग्लिश थिएटर्स को शट डाउन कर दिया गया था, इंक्लूडिंग the theatre. और फाइनली 20th century में एक इंसान ने कहा कि मैं तो जहाँ पुराना वाला ग्लोब था मैं तो वहीं एक और नया ग्लोब बनाऊंगा। आज तक वहाँ पे शेक्सपियर के प्लेस की परफॉर्मेंसेज होती हैं। आप सब के सब ज़रूर क्लास के बाद ना यूट्यूब पे देखना, the globe theatre type करना और देखना, आज भी शेक्सपियर के सारे फेमस प्लेस की परफॉर्मेंसेज वहाँ चलती हैं। और जो लोग भी इंग्लैंड जा पाते हैं और लिटरेचर फैंस हैं, शेक्सपियर फैंस हैं, वो ज़रूर यहाँ जाके जो है एक परफॉर्मेंस ज़रूर देकर आते हैं the globe theatre में। याद रखने वाली बातें हैं। हाँ जी, अब कई राइटर्स जो फेमस, अगर एक फेमस राइटर ने दूसरे फेमस राइटर पे किसी तरीके का क्रिटिकल कमेंट किया है तो ये क्वेश्चंस आपके पेपर में आते हैं। जिस पीरियड में विलियम शेक्सपियर लिख रहे थे उस पीरियड में एक ग्रुप ऑफ राइटर्स भी लिख रहे थे जिनको कि हम कहते हैं यूनिवर्सिटी विट्स। इन सब की डिटेल्स मैं आपको अपनी क्लास में दूंगी। देखो टाइम की कमी है ना, टाइम की कमी है तो थोड़ा सा यहाँ पे दिक्कत हो जाती है सब कुछ ज़्यादा डिटेल में कवर करना, लेकिन आपको बता देती हूँ यूनिवर्सिटी विट्स नाम का एक ग्रुप ऑफ राइटर्स थे जो शेक्सपियर के टाइम लिख रहे थे। सारे के सारे यूनिवर्सिटी कॉलेज एजुकेटेड थे, ऑक्सफोर्ड एजुकेटेड, कैम्ब्रिज एजुकेटेड। तो रॉबर्ट ग्रीन भी उनमें से एक थे। रॉबर्ट ग्रीन भी एक फेमस राइटर थे उस पीरियड के, और उन्होंने कहा था कि शेक्सपियर के पास खुद की कॉलेज एजुकेशन नहीं है, हाई एजुकेशन नहीं है, पर ये उनके जैसे लिखने की कोशिश कर रहा है, इसलिए उन्होंने बोला था उनको that he is an upstart crow, कि ये एक्टिंग करता है, he is a pretentious fellow. वो कह रहे थे he is a pretentious fellow, ये एक्टिंग करके जो है, ये नाटक करके बाकी यूनिवर्सिटी विट्स के लेवल का जो है विटी ड्रामा लिखने की कोशिश करता है, इसको कुछ ज़्यादा नॉलेज है नहीं वैसे, ठीक है ना। तो ये किसने उनके बारे में बोला था? रॉबर्ट ग्रीन ने, जो कि खुद उस टाइम के एक यूनिवर्सिटी विट प्ले राइट थे। इन चीज़ों की और बेहतर डिटेल्स मैं आपको हमारे कोर्स में दूंगी, क्योंकि वहाँ हमने हर टॉपिक को ज़्यादा घंटे अलॉट कर रखे हैं, तो हम ज़्यादा अच्छे से कवर कर पाएंगे। हाँ जी, कोर्स लेने के लिए याद रखना Y542, ये कोड याद रखना आप सबने, Y542 आपकी स्क्रीन्स में भी नीचे चल रहा है फॉर हैवी डिस्काउंट्स। हाँ जी, विलियम शेक्सपियर ने 1613 में रिटायर कर लिया था। थिएटर में आग लगने से कुछ टाइम पहले ही उन्होंने जो है रिटायर कर लिया था, और उन्होंने जो है उनकी जो डेथ हुई थी ऑन 23 अप्रैल 1613, तो 2 दिन तक उनकी डेड बॉडी को बाहर रखा था। 2 दिन के बाद जो है उनको दफना दिया गया था in the Holy Trinity Church. अब इस टाइप का क्वेश्चन भी आपके यूपी TGT PGT के एग्जाम में आ सकता है कि उनका बर्थ प्लेस कहाँ है, उनको दफनाया कहाँ गया, डेट क्या है, फादर मदर का नेम क्या है, वाइफ का नेम क्या है, बच्चों का नेम क्या है, उनको और किस नाम से पुकारते हैं, the globe theatre की इंफॉर्मेशन, ये सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं आपके UP TGT PGT point of view से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो आज आपने कसम खा के जाना है यहाँ से कि जो भी पढ़ रहे हो ना, ये यहीं से लर्न करके जाओगे, ठीक है, यहीं से लर्न करके जाना है और कोई मिस्टेक नहीं करनी है इन टॉपिक्स में। फिर आपने उनकी डेथ के 7 साल तक उनके प्लेस पब्लिश नहीं हुए थे। उनकी 2 पोएम्स तो पब्लिश हो गई थी ना, Venus and Adonis and the Rape of Lucrece तो पब्लिश हो गई थे 1593 में, 1594 में, लेकिन उनका जो प्लेज हैं वो पब्लिश अभी हुए नहीं थे उनकी डेथ तक। उनकी डेथ के 7 इयर्स बाद उनके ही ड्रामा ट्रूप के 2 एक्टर्स ने मिलके उनके सारे प्लेज एक साथ पब्लिश करा दिए थे in the first folio. The first folio कब पब्लिश हुआ था? 1623 में।
डेथ कब हुई है शेक्सपियर की? 1616 में, और उनका फर्स्ट फोलियो का पब्लिश हुआ है 1623 में। तो क्या हो रहा है यहाँ पे, उनकी डेथ के 7 इयर्स लेटर जो है उनके पहले जो प्लेज हैं वो पब्लिश हुए हैं। खुशबू, वीडियो भी इको हो रही है, I think थोड़ा नेट कनेक्टिविटी का इशू है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी आप एक बार अपना वाईफाई ज़रा ऑन करके ऑफ कीजिए या नेट ऑन करके ऑन कीजिए, तो शायद ठीक हो जाए उससे। एंड गिरधारी जी, बिल्कुल मैं आपको बता ही रही थी, कोर्स हमारा जो है हमारी वेबसाइट पे आपको मिल जाएगा UP TGT PGT English का, और आपको जो है उसमें कोड यूज़ करना है डिस्काउंट के लिए Y542, इससे आपको 78% का डिस्काउंट मिलेगा। प्लीज़ वैसे मत खरीद लेना, 7-8 हज़ार का कोर्स है यार, महंगा पड़ेगा। इससे वो आपको कोर्स 2200-2300 का पड़ेगा सिर्फ। ओके, क्लासेस हम शुरू कर रहे हैं, लिमिटेड सीट्स हैं गाइज, प्लीज़ डिले मत कीजिए। जो सीरियस हो ना UP TGT PGT के लिए, वो ज़रा डिले मत करो। हाँ जी, यूट्यूब पर भी मिलेंगी और जो मेरा कोर्स है उसमें आप सेव करके रख सकते हो। यूट्यूब वाली क्लासेस भी आप देखो बाद में तो देख ही सकते हो, साथ के साथ जो मेरी पुरानी और जो मैं अपने कोर्स में जो हमारा पेड बैच है उसकी क्लासेस भी आपको सेव्ड मिलेंगी, उसका भी आपको स्टडी मटेरियल मिलेगा, आप उसमें से पढ़ाई कर सकते हो, तो वो बेनिफिशियल रहता है। यूट्यूब पे मैं PDF नहीं शेयर करूंगी, यूट्यूब पे नहीं होगा, PDF आपके साथ वहाँ शेयर होंगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब शेक्सपियर के रिगार्डिंग जो सबसे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हमें कवर करना है, जिसके ऊपर क्वेश्चंस बनते हैं, वो है शेक्सपियर के प्लेस के सोर्सेज क्या क्या हैं। अब शेक्सपियर के अलग अलग प्लेस के अलग अलग सोर्सेज हैं, तो कुछ इंपॉर्टेंट सोर्सेज यहाँ मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, एक बार देखते हैं ज़रा। उनका जो प्ले है हैमलेट, उसका सोर्स है थॉमस लॉज का play Wit's Miseries and World's Madness. Thomas Lodge was also a famous university wit playwright थे ये थॉमस लॉज। उनका फेमस प्ले था Wit's Miseries and World's Madness, उसमें से हैमलेट प्ले की थीम निकली है। उसके अलावा हैमलेट की जो सोर्स है वो कहाँ से निकले हैं? From Saxo the Grammarian's Historia Danica, ठीक है। उन्होंने एक ये बुक लिखी थी हिस्टोरिया डैनिका, ठीक है, डेनमार्क की हिस्ट्री पे। उसके अंदर ये चैप्टर था हिस्ट्री ऑफ एमलेथ। एमलेथ के कैरेक्टर से हैमलेट का कैरेक्टर बनता है, एमलेथ के कैरेक्टर से हैमलेट का कैरेक्टर बनता है। किसने लिखा है? सैक्सो ने। उसके बाद उनका प्ले जो है the merchant of Venice, उसकी स्टोरी तो बहुत डायरेक्टली क्रिस्टोफर मार्लो के जियो ऑफ माल्टा से कोरिलेट करती है। मैं आपको बता दूं कि जिस पीरियड में ये मैंने आज नेट की क्लास में भी अभी जो 3 से 4 ली थी उसमें डिस्कस की थी ये बात, आपको भी बता दूं कि जो भी हमारे एलिजाबेथन पीरियड में, जिस पीरियड में विलियम शेक्सपियर राइटर हैं, प्ले राइट हैं, जिस पीरियड में वो लिख रहे हैं, उस पीरियड में वो पहले सक्सेसफुल प्ले राइट नहीं थे। उनसे पहले जिस राइटर ने बम्पर लेवल पर कमर्शियल सक्सेस को एंजॉय किया था वो थे क्रिस्टोफर मार्लो। तो विलियम शेक्सपियर के इनिशियल प्लेज में हमें क्रिस्टोफर मार्लो की प्लेज की भी झलक दिखती है, इंस्पिरेशन दिखती है। तो उनके जियो ऑफ माल्टा प्ले से विलियम शेक्सपियर ने अपना कौन सा प्ले इंस्पायर करके लिखा? The Merchant of Venice, a very famous comedy by William Shakespeare. Sir Philip Sidney ने आर्काडिया लिखा था। ओके, ये एक पेस्टोरल उनका वर्क है, पेस्टोरल पोइट्री का वर्क है। उधर से जो है विलियम शेक्सपियर ने अपने फेमस ट्रेजेडी किंग लियर का सबप्लॉट निकाला था। कौन सा subplot? About Earl of Gloucester, Edmund and Edgar. एक बेटा सगा है, एक बेटा जो है वो सौतेला है। I was forgetting the word. एक सौतेला बेटा, एक सगा बेटा है, तो दोनों के साथ अर्ल ऑफ ग्लाउकेस्टर की क्या स्टोरी रहती है, ये किंग लियर प्ले का सब प्लॉट है। और ये उन्होंने कहाँ से इंस्पायर होकर लिखा था? सर फिलिप सिडनी के आर्काडिया से। ओके, या मैंने प्लेलिस्ट के बारे में बोल दिया है, प्लेलिस्ट के बारे में मैंने बात कर लिया। I haven't checked, अगर नहीं बनी तो मैं अभी उनको जाके रिमाइंड करवा दूंगी। मैं अपने जो टीम मेंबर्स हैं उनसे एक बार बात कर लूँगी। ये मैसेज मैंने कल कन्वे कर दिया था, अगर नहीं हुई है अभी तक सो my humble apologies. मैंने आपकी कन्वीनियंस के लिए अपनी प्लेलिस्ट जो है वो बनवाने के लिए कह दिया था, नहीं बनी तो आज बन जाएंगी, मेरी गारंटी है इस बात की, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। उनके प्ले पेरिक्लिस की जो स्टोरी है वो कहाँ से इंस्पायर्ड है? जॉन गावर के कन्फेशियो अमांतिस से। जॉन गावर के कन्फेशियो अमांतिस से उनके प्ले पेरिक्लिस की स्टोरी इंस्पायर्ड है। अब ये सब आपको लर्न करना है, ठीक है। ये जो आपको इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ ना, आपको ये वैसे तो एक सोर्स से मिलेगी ही नहीं, तो ये सारे सोर्स को सीरियसली कंसिडर करो। इनके ऊपर से डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है आपके टीजीटी पीजीटी एग्जाम दोनों में आ सकता है, क्योंकि दोनों में शेक्सपियर सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका। प्लॉटस के मिनाकेमी से उन्होंने अपना comedy play the Comedy of Errors लिखा था, और थॉमस लॉज के फेमस प्ले रोजालिंड से उन्होंने अपना एज you like it लिखा था। एज you like it की जो मेन हीरोइन है, उसकी जो मेन कैरेक्टर है, उसका नाम भी जो है रोजालिंड है। और थॉमस लॉज कौन है? एक फेमस यूनिवर्सिटी विट हैं, ऊपर भी आपको बताया है। तो मेरी बात आप लोग अगर मानेंगे तो एक ये ध्यान रखना है इस बात का कि विलियम शेक्सपियर की जो ग्रेटनेस है वो उनके प्लॉट या उनकी स्टोरी में नहीं है, उनकी ग्रेटनेस उनके कैरेक्टर्स और उनके डायलॉग्स में है। विलियम शेक्सपियर के प्लॉट स्किल से ज़्यादा उनके लिटरेरी स्किल्स हैं जिनको कि हमें अप्रिशिएट करना चाहिए। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा उन्होंने 14,000 टू 17,000 वर्ड्स इन्वेंट करके कंट्रीब्यूट किए हैं to the modern English language. उसके अलावा उनके द्वारा इंस्टीट्यूटेड या क्रिएटेड जो कुछ फ्रेजेस हैं इंग्लिश के, वो भी जो हैं हम आज इंग्लिश की लैंग्वेज में यूज़ करते हैं। ये गाना था कंगना रनौत का, बन्नो तेरा स्वैगर, वो स्वैगर वर्ड किसने इन्वेंट किया है? विलियम शेक्सपियर ने इन्वेंट किया है, ठीक है ना। ये सारे इस तरीके के बहुत कॉमनली यूज्ड वर्ड्स जो हमें पता भी नहीं आज वो विलियम शेक्सपियर ने बनाए हुए हैं। लेकिन इनकी स्टोरीज इनकी खुद की नहीं थी। आप देखोगे अभी आगे और बहुत सारे पेजेस हैं। विलियम शेक्सपियर के मोस्टली जो प्लेस की जो प्लॉट है, स्टोरी है, वो यहाँ वहाँ से उन्होंने चुराई हुई थी, अडेप्टेशंस की थी। तो he was a master adapter and he was a master of his linguistic skills and his language skills. उनकी ग्रेटनेस उनके कैरेक्टर्स की ब्यूटी में है, उनके कैरेक्टर्स की साइकोलॉजिकल कॉम्प्लेक्सिटी में है और उनके यूज़ ऑफ लैंग्वेज में है। Asmita, welcome to the class, good evening. हाँ जी, रफेल हॉलिनशेड ने एक क्रॉनिकल लिखा था। क्रॉनिकल यानी हिस्ट्री लिखी थी। किसकी लिखी थी? Of the rulers of England, Scotland and Ireland. England, Scotland और आयरलैंड, इन तीन कंट्रीज के जितने भी फेमस रूलर्स थे, मोनार्क्स थे, उनकी लाइफ के ऊपर एक हिस्ट्री वर्क लिखा था रफेल हॉलिनशेड ने इन the year 1577। उसमें से विलियम शेक्सपियर ने किंग लियर, मैकबेथ और सिम्बलिन की स्टोरी को चुराया था। सिम्बलिन, किंग लियर, मैकबेथ तीनों में ही जो है रूलर्स या मोनार्क्स की स्टोरी के बारे में बताया गया है। और ये जो स्टोरीज हैं ये इन्होंने कहाँ से इंस्पायर होके लिखी थी? राफेल हॉलिनशेड के क्रॉनिकल से। क्रॉनिकल में तीन कंट्री के रूलर्स का मेंशन है, England, Scotland, Ireland. Okay, good evening everybody, welcome to my class. बिल्कुल Neha, that's why Robert Greene called him this thing an upstart crow, कि इसको आता नहीं है ज़्यादा, ये कॉपी वॉपी करके लिख रहा है यहाँ से, इसीलिए कहा था। हाँ जी, थॉमस नॉर्टन ने ट्रांसलेट किया था प्लूटार्क की the lives of noble Grecians and Romans को। Plutarch was basically a Latin writer और उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन किया था थॉमस नॉर्टन ने। उधर से शेक्सपियर ने अपने फॉलोइंग प्लेस की स्टोरी को कॉपी किया था, Antony and Cleopatra, Julius Caesar, Timon of Athens and Titus Andronicus and Coriolanus. ये सारे के सारे जो प्लेज हैं या तो रोमन कैरेक्टर्स, रोमन थीम्स या ग्रीक थीम्स पे बेस्ड हैं। तो इनका जो सोर्स है वो भी कोई रोमन या ग्रीक सोर्स ही होगा। ओके, तो प्लूटार्क ने फेमस जो अपनी ये लाइव्स लिखी थी ऑफ नोबल ग्रेशियन, ये एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है बाय the way net का, ये यूजीसी नेट का एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। ये क्वेश्चंस आपके यूपी टीजीटी पीजीटी में आने के भी बहुत हाई ग्रेड चांसेस हैं। ओके, तो ये सोर्स रहा है।
अब उनका जो एडवर्ड हॉल है उसका the union of two noble families of Lancasters and York, वो उनका हिस्ट्री प्लेस का सोर्स बनता है। विलियम शेक्सपियर के जो हिस्ट्री प्लेस हैं उसका सोर्स क्या बनता है? एडवर्ड हॉल का the union of two noble families of Lancasters and Yorks. History plays में कौन कौन से प्लेज आ गए? Henry the Eighth, Henry the Eighth part 1, Henry the Fifth part 1, part 2, part 3, Richard the Second, ठीक है, ये सारे प्लेज इनके हिस्ट्री प्लेज में आ गए। अविड के मेटामॉर्फोसिस से, जिसकी ट्रांसलेशन इंग्लिश में की थी आर्थर गोल्डिंग ने, उधर से इनके प्लेस जो हैं किसकी स्टोरीज निकली हैं? टेम्पेस्ट की, मिड समर नाइट्स ड्रीम की, टाइटस एंड्रोनिकस की, ठीक है। अविड के मेटामॉर्फोसिस से किस किस प्लेस की स्टोरी निकाली है उन्होंने? टेम्पेस्ट की, मिड समर नाइट्स ड्रीम की और टाइटस एंड्रोनिकस की। इसके अलावा आर्थर ब्रूक का the tragic history of Romeus and Julius से उन्होंने फेमस निकाली रोमियो जूलियट। अब रोमियो जूलियट की कहानी तो देखो सब जानते हैं, कोई नहीं जानता तो बता दो, लेकिन रोमियो जूलियट की जो कहानी थी, आपको क्या लगता है विलियम शेक्सपियर ने खुद बैठ के उसको लिखा था? नहीं, उसको लिखने जो वाले थे वो थे Arthur Brooke. He was basically a French writer. उन्होंने एक नोवेला लिखा था जिसका नाम था the tragic history of Romeus and Julius. उसको उधर से पढ़ के इंस्पायर होकर विलियम शेक्सपियर ने अपनी फेमस रोमियो एंड जूलियट के प्ले को लिखा था। हाँ जी, और सोर्स पे आते हैं, बोकाशियोस डेकामेरॉन। बोकाशियोस डेकामेरॉन से विलियम शेक्सपियर ने अपने favourite plays the Winter's Tale, All's Well That Ends Well, the Two Gentlemen of Verona और सिम्बलिन और ओथेलो की स्टोरी ली थी। The winter's tell की जो स्टोरी है वो उसके साथ साथ रॉबर्ट ग्रीन के पेन दोस्तों से भी इंस्पायर्ड है। अब आप बोलोगे मैम कैसे लर्न करेंगे, इतना करना पड़ेगा, लर्न करना पड़ेगा ना, इतना लर्निंग करनी पड़ेगी। थोड़ा सा टेक्निकल है, लंबा है, बट मैं वही कह रही हूँ आपको। देखो मटेरियल तो आपको मैं सारा प्रोवाइड कर रही हूँ ना यहाँ पे, आपने बस अपना लर्निंग का काम जारी रखना है। मेरे साथ कोर्स ज्वाइन कर लोगे तो लर्निंग में भी मैं हेल्प करा दूंगी, मैं आपको प्रैक्टिस सेशन भी करा दूंगी, रिविजन भी करा दूंगी, उससे भी आपका काम बढ़िया चल जाएगा, ठीक है ना, ऐसे कर सकते हैं। ओके, हाँ जी। श्रुति, बहुत ही मिनिमल फीस है। मैं आपसे कोशिश करूंगी कि आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप पेपर को लेके सीरियस हैं तो थोड़ा सा कोशिश कीजिए। It's just 2200-2300। I know for some people it can be a little more also, but I am saying this is like one of the cheapest prices that we could probably offer. And बात वो भी नहीं है, आप मेरे साथ रोज़ YouTube पे जुड़ जाओ, मैं कोशिश करूँगी कि आपकी हेल्प कर सकूँ, लेकिन मैं फिर भी आपको बता देती हूँ, सारा हम डिटेल में यहाँ नहीं कर पाएंगे, सिलेबस बहुत वास्ट है। देखिए अब सारे प्लेस की सारी समरीज ये वो ब्ला ब्ला हमें सब कवर करना है। वो सब कवर करने के लिए देखो ये मटेरियल वहाँ पे भी होगा, लेकिन वहाँ पे 50-60% और मटेरियल है जो मैं यहाँ नहीं दे पाऊँगी, मेरे पास टाइम की रिस्ट्रिक्शन है थोड़ी सी।
तो मैं वो आपको रिक्वेस्ट करूँगी थोड़ा ध्यान रखें इस बात का। अगर आप सीरियस हैं ना पेपर के लिए तो थोड़ा कोशिश कीजिए इस चीज़ को वर्कआउट कराने की, ठीक है। हाँ जी, चलिए। उसके अलावा उनका मैथियो बियोदोर्तो का वर्क था ऑरलैंडो इनामार्तो, उधर से जो एक उन्होंने कॉन्सेप्ट उठाया था फाउंटेन ऑफ हेड का या फिर गार्डन ऑफ आर्डन का, उन्होंने उसको यूज़ किया था अपने एज you like it के फॉरेस्ट ऑफ आर्डन में। एज you like it की जो मेजर सेटिंग है इस प्ले की वो फॉरेस्ट ऑफ आर्डन की है, तो वो फॉरेस्ट ऑफ आर्डन का कॉन्सेप्ट उन्होंने उठाया था from the concept of fountain of head या फिर गार्डन ऑफ आर्डन। और ये कहाँ से उठाया था? मैथियो बयोर्दो के ऑरलैंडो इनामार्तो से। मैथियो बेंदोलो के सर्टन ट्रेजिकल डिस्कोर्सेज से उन्होंने मच अडू अबाउट नथिंग और ट्वेल्थ नाइट की स्टोरी को इंस्पिरेशन ली थी। ये सारे फेमस कॉमेडीज हैं by William Shakespeare. Okay, Much Ado About Nothing and Twelfth Night, ये कहाँ से इन्होंने इंस्पायर होकर लिखा है? मैटियो बेंदोलो से। हाँ जी, इसके अलावा और Hamlet and the Spanish tragedy की स्टोरी जो उन्होंने ली थी थॉमस किड के प्लेस से। थॉमस किड क्या थे? ये भी एक यूनिवर्सिटी विट थे। थॉमस किड भी एक यूनिवर्सिटी विट थे। इनकी स्टोरी से इंस्पायर होकर विलियम शेक्सपियर ने जो है हैमलेट की स्टोरी लिखी थी। हैमलेट के मल्टीपल सोर्सेज हैं उनके पास, मल्टीपल जगह से उठा उठा के स्टोरीज उन्होंने चेपी और फिर उन्होंने अपने ये फेमस जो प्लेस को लिखा था। <clears throat> ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं। हॉलिनशेड के क्रॉनिकल ऑफ स्कॉटलैंड से मैकबेथ की स्टोरी ली थी। मैकबेथ के अंदर जो है थ्री विचेस का कॉन्सेप्ट है, वो कहाँ से लिया था? From the book Demonology by King James. King James कौन थे? ये रूलर ही थे ना इंग्लैंड के। उनको विचेस में, भूत प्रेत में, काला जादू, ये जादू वो जादू, उनको इन सब चीज़ों में जो है बहुत ही इंटरेस्ट था। तो उन्होंने जो है विचेस और स्पिरिट्स और गोस्ट के ऊपर एक बुक लिखी थी डीमोनोलॉजी। विलियम शेक्सपियर ने उसको भी पढ़ा था और उन्होंने ये बुक पढ़ी थी Discovery of Witchcraft by Reginald Scot. यहाँ से उन्होंने जो ये है मैकबेथ में जो ये ट्रायो ऑफ विचेस थी, जो तीन ये चुड़ैलें थी मैकबेथ प्ले की, the trio of witches, ये कॉन्सेप्ट उन्होंने वहाँ से उठाया है। आई सी थोड़ा सा कुछ टेक्निकल शायद इशू आ गया है कनेक्टिविटी में, मुझे चैट्स रिसीव नहीं हो रही हैं, बट I am sure जल्दी ही नेट कनेक्टिविटी आ जाएगी और मुझे चैट्स फिर से रिसीव होने लग जाएंगी। हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं। हॉलिनशेड के क्रॉनिकल और जॉफ्री ऑफ मॉनमाउथ के हिस्टोरिया रीजन ब्रिटानिका और बोदेल के मैटर ऑफ ब्रिटेन और एल्बियन के इंग्लैंड से उठा के उन्होंने किंग लियर की स्टोरी ली थी। किंग लियर एक फेमस एंशिएंट इंग्लिश रूलर थे, इंग्लिश मोनार्क थे, और उसके स्टोरी के लिए उन्होंने मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इंस्पिरेशंस जो हैं वो उठाई थी। कहाँ कहाँ से उठाई थी? From Holinshed's Chronicles, Geoffrey of Monmouth Historia Regum Britannia, Bodell's Matter of Britain and Albion's England.
यहाँ से उन्होंने अपने इनकी स्टोरीज को उठाया था। हाँ जी, प्लीज़ अगर आप में से कोई इस वक्त सुन सकता है मुझे, कमेंट सेक्शन में कुछ कमेंट कीजिए, because मुझे मैसेज आ रहा है कि आप कनेक्टिविटी का इशू आ रहा है और मुझे मैसेजेस शायद रिसीव नहीं हो रहे हैं। तो कोई डाउट है आपका प्लीज़ साथ के साथ आप कमेंट सेक्शन में डालते रहिए ताकि मुझे पता चलता रहे क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा। इसके अलावा जॉर्ज दे मोंटे मार्जो के डायना इनामोरादा से उन्होंने the two gentleman of Verona की स्टोरी उठाई है। जॉर्ज दे मोंटे मार्जो के डायना इनामोरादा से उन्होंने the two gentleman of Verona की स्टोरी की इंस्पिरेशन ली है। और इसके अलावा विलियम पेंटर के पैलेस ऑफ प्लेजर से उन्होंने all's well that ends well की स्टोरी की इंस्पिरेशन ली थी। ओके, अब विलियम शेक्सपियर को पढ़ने के लिए उनके लिटरेरी फेजेस को समझना ज़रूरी है। अगर आपने उनके लिटरेरी फेजेस को समझ लिया तो आप उनके प्लेस को इजीली कैटेगराइज करके उनको लर्न कर सकते हो। तो देखो, विलियम शेक्सपियर के अप्रॉक्सीमेटली 36 टू 37 प्लेज हैं जो हमें कवर करने हैं। और अब आप बोलोगे मैम इतने कैसे कवर होंगे, तो देखो मोटा मोटा सबका आइडिया तो हमें रखना ही पड़ेगा, हम छोड़ कुछ नहीं सकते हैं, हम अफोर्ड नहीं कर सकते कि पेपर में कुछ गलत आ जाए या कुछ ऐसा आ जाए जो हमने क्लास में करा ना हो। तो उनके 36-37 प्लेस को डायरेक्टली पढ़ना, ऐसे मतलब ऐसे ही बस अंधाधुंध पढ़ लेना ना, ये एक स्मार्ट अप्रोच नहीं रहेगी। लर्निंग के लिए, मेमोराइजेशन के लिए और इफेक्टिव रिविजन के लिए ज़रूरी होता है कि पढ़ाई को एक ऐसे पैटर्न, एक ऐसे स्कीम के साथ किया जाए कि उसकी रिवीजन और ज़्यादा ईजी हो जाए। तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप लोग जो है उनके पढ़ाई, उनके प्लेस को अगर उनके लिटरेरी फेजेस के हिसाब से समझोगे तो उनको समझना भी आसान होगा और बाद में उसको लर्न करना भी और ज़्यादा आसान होगा। कैसे करेंगे, देखिए विलियम शेक्सपियर ने जब अपना राइटिंग शुरू की तो इनिशियली उन्होंने कुछ अपनी पोएम्स लिखी, जैसे कि पहले मैंने आपको बताया था the rape of Lucrece and Venus and Adonis, उनके इनिशियल फेजेस की ही पोएम्स हैं ये। उसके अलावा उन्होंने 26 सोनेट्स लिखे। उनके वैसे कितने 154 सोनेट्स हैं, उसमें से 26 सोनेट्स उन्होंने अपने फर्स्ट लिटरेरी फेज में लिखे। उसके अलावा उन्होंने कुछ अपने 7 प्लेज लिखे हैं। पोएम्स मैं आपको फिर से एक बार बता दूं, यहाँ पे Venus and Adonis and the rape of Lucrece. उसके अलावा प्लेस उनके जो हैं, इनिशियली मैंने आपको बताया था क्रिस्टोफर मार्लो से इंस्पायर्ड थे काफ़ी ज़्यादा, तो क्रिस्टोफर मार्लो से इंस्पायर्ड होकर उन्होंने कुछ अपने इनिशियल फेज के प्लेस लिखे। One of the most initial plays that he wrote were Titus Andronicus, Henry the Sixth parts 1, 2, 3, और ये सब इनके मेजर हिस्ट्री प्लेस थे। विलियम शेक्सपियर ने इनिशियली जो शुरुआत है वो हिस्ट्री प्लेस से ज़्यादा की थी। चैट कनेक्टिविटी क्या दिक्कत आ रही है?
क्लास तो चल रही है ना अभी। तो विलियम शेक्सपियर के जो इनिशियल प्लेज हैं, देखो हम उनको जानते किस लिए हैं, हम उनको जानते हैं हिस्ट्री, उनके कॉमेडी प्लेज के लिए या उनके ट्रेजेडी प्लेज के लिए। लेकिन सबसे ज़्यादा जो उनके इनिशियल स्टेज में उनका जो इंटरेस्ट था वो हिस्ट्री प्लेज लिखने में था, ये याद रखना है आपने। ओके, एंड हिस्ट्री प्लेज के साथ कुछ अर्ली कॉमेडीज उन्होंने लिख दी थी, जैसे कि Taming of the Shrew and Comedy of Errors. तो ये उनके इनिशियल फेज के कुछ राइटिंग्स हैं। जो उनकी जो दो मेन पोएम्स हैं, वीनस एंड एडोनिस, ये हमें डिटेल में पढ़नी है, पूरी पोएम पढ़ेंगे, समझेंगे, अच्छे से लर्न करेंगे। रेप ऑफ लुक्रीस को भी डिटेल में पढ़ेंगे। ये दोनों पोएम्स में से बहुत क्वेश्चंस पीछे आपके प्रीवियस ईयर में आपको मिल जाएंगे। ये पोएम्स मिस कर दी तो एक से दो क्वेश्चन का नुकसान होगा पेपर में, कोई फ़ायदा नहीं है इस चीज़ का, तो ऐसा करना नहीं है हमने, ठीक है ना। तो चलिए फर्स्ट फेज जो है उनका इनिशियल लिटरेरी फेज का है, 1580 से 90s तक। आपको बताया था मैंने 1592 तक तो वो जो है एक बहुत ही सेलिब्रेटेड राइटर बन चुके थे in England, in the London literary scene. 1599 में तो खुद का थिएटर खोल लिया था उन्होंने, the globe. तो उनका जो सेकेंड लिटरेरी फेज है ना, ये उनका सक्सेसफुल फेज है। सक्सेसफुल फेज किस तरीके से है, क्योंकि ये 1590 से 1600 का है। इस पीरियड में उनको इतना कमर्शियल सक्सेस मिल गया था कि उन्होंने अपने और major history plays and romantic comedy plays को इस पीरियड में लिखा है। अब इसको लर्न करने का तरीका क्या है, ये याद रखिए कि उनका इनिशियल इंटरेस्ट हिस्ट्री प्लेस का था। उनके जो इनिशियल क्लासेस ऑन ना, उनके जो इनिशियल जो इंटरेस्ट है आपने याद रखना है वो हिस्ट्री प्लेस का था। अब हिस्ट्री प्लेस की सक्सेस के बाद जो सेकंड फेज आता है उसमें वो खुश हो जाएंगे कि अरे मुझे इतना कमर्शियल सक्सेस मिल रहा है, इतनी पॉपुलैरिटी मिल रही है, तो खुशी में वो क्या लिखेंगे, रोमांटिक कॉमेडीज लिखेंगे, ठीक है। तो सेकंड लिटरेरी फेज जो है उनका, वो उसमें खुश हो गए हैं कि भाई मेरे को कमर्शियल सक्सेस मिल गई, तो अब वो क्या लिखेंगे, अपने रोमांटिक कॉमेडी प्लेज। इस पीरियड में उन्होंने अपने मेजर कॉमेडीज लिखी हैं like the Merchant of Venice, Much Ado About Nothing, As You Like It, the Merry Wives of Windsor. In fact the Merry Wives of Windsor तो उन्होंने क्वीन एलिजाबेथ the first की रिक्वेस्ट पे, पर्सनल रिक्वेस्ट पे लिखी थी टीचर्स पे। मेरी वाइव्स ऑफ विंडसर उन्होंने जो है क्वीन एलिजाबेथ the first की पर्सनल रिक्वेस्ट पे इस प्ले को लिखा था। उसके अलावा उनके जो फेमस कॉमिक प्लेज हैं Midsummer Night's Dream and Twelfth Night, ये सारे के सारे जो हैं इस ईरा के प्लेज हैं उनके। और कुछ और major history plays like Richard the Second, Henry the Fourth part 1, 2, 3 और हेनरी the fifth, ये उन्होंने इस पीरियड में लिखा है। ट्वेल्थ नाइट उनका एक प्ले है जिसको कि हम ट्रैजिक कॉमेडी कहते हैं, क्योंकि इसके अंदर एक कैरेक्टर के साथ ट्रेजेडी भी हो जाती है। मालवोलियो नाम का एक प्यूरिटन कैरेक्टर है इसमें, वो जब हम क्लास करेंगे अपनी पेड वाले ऑनलाइन बैच वाला, उसमें मैं आपको बता दूंगी उसके बारे में। तो उसमें उसके साथ कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती हैं कि उस बेचारे के साथ ट्रेजेडी हो रही है उसमें, है ना। तो इस वजह से इस प्ले को हम ट्रेजिक कॉमेडी की कैटेगरी में भी कैटेगराइज कर सकते हैं।
हाँ जी, the third phase of William Shakespeare's life में उनके साथ कुछ चीज़ें होने लगती हैं। 1601 से 1608 का पीरियड है। इस पीरियड में उनको किस कुछ तरीके के जो है क्लास, हाँ एक्चुअली दरअसल बात ये थी, मेरे पास स्क्रीन एक बार ब्लैंक हो गई थी और आपके कमेंट्स आने रुक गए थे, कुछ टेक्निकल इंटरनेट कनेक्टिविटी इशू आ गया था। तो I was just confirming, I wanted to make sure कि आप सब मेरी क्लास सुन सकते हैं और देख सकते हैं या नहीं। I am very happy to see all of you all back and चलिए मैं कंटिन्यू कर ही रही हूँ क्लास, रुकी नहीं हूँ मैं। Good evening everybody, welcome. हाँ जी, तो थर्ड फेज तक आते आते ना 1601 से 1608 के बीच में उनकी लाइफ में कुछ फाइनेंशियल ट्रबल्स आ जाती हैं, ठीक है, कुछ relatives, close relatives, loved one की डेथ्स हो जाती हैं, लॉस ऑफ फ्रेंडशिप्स हो जाती हैं। तो इस तरीके की पर्सनल हार्डशिप्स से गुजरते हुए उनकी लाइफ के जो ये रोमांटिक कॉमेडी का फेज़ है ये एंड कर जाएगा और अब वो सैड स्टोरीज लिखने लग जाएंगे। तो वो क्या लिखेंगे? अब वो लिखेंगे ट्रेजिडीज़। तो उनके थर्ड लिटरेरी फेज़ में उन्होंने अपनी ग्रेट ट्रेजिडीज़ लिखी हैं और कोई कॉमेडी भी लिखी है तो उसमें भी ट्रैजिक एलिमेंट्स हैं, तो ट्रैजिक कॉमेडीज़ लिखी हैं। जैसे कि जो उनकी ये फेमस जो फोर उनके ग्रेटेस्ट ट्रेजिडीज़ हैं, होकम, होकम क्या है? हैमलेट, ओथेलो, किंग लियर, मैकबेथ, ये सारे उन्होंने किस पीरियड में लिखे हैं? अपने थर्ड लिटरेरी फेज में। इसके अलावा एंटनी एंड क्लियोपैट्रा, ये भी सैड एंडिंग के साथ है। कोरियोलिनस, ये प्लेस भी इन्होंने अपने थर्ड फेज में लिखे हैं। और 1601 से लेके 1604 के बीच में तो बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड हो गए थे विलियम शेक्सपियर। तो उन्होंने ना कि सिर्फ सैड बल्कि डार्क प्लेस को लिखा है, बहुत ही ऐसे प्लेस जिसमें काफ़ी डार्कनेस है, काफ़ी सैडनेस है उसमें। तो इस पीरियड को उनकी डार्क कॉमेडीज़ का प्ले भी कहते हैं। तो इस पीरियड में किस तरीके के प्ले लिखे? All's well that ends well, measure for measure, ठीक है ना, मतलब है तो ऊपर से तो वो कॉमेडी है पर उसके अंदर बहुत ही ज़्यादा डार्क एलिमेंट्स हैं। इसको हम बोलते हैं डार्क कॉमेडीज़ का फेज। 4 साल चला था ये 1601 से 1604 के बीच में। I hope आप सबको समझ आ रहा हो। हमने विलियम शेक्सपियर के प्लेस को ऐसे ही लर्न करना है, ऐसे फेज बना बना के इसको लर्न करेंगे। उससे क्या फ़ायदा होगा कि एक तो आपके दिमाग में क्रोनोलॉजी सेट हो जाएगी। किसी भी चीज़ को पढ़ने का सबसे आसान तरीका है उसकी क्रोनोलॉजी बना लो। क्रोनोलॉजी बना लोगे तो मेरा शर्त ले लो, मेरा वर्ड ले लो, कुछ नहीं भूलोगे कभी लाइफ में। इसके अलावा जब आपने क्रोनोलॉजी बना के पढ़ा, आपके दिमाग में चीज़ों का एक स्कीम, एक पैटर्न क्रिएट हो गया। अब चीज़ों को रिमेंबर करना भी आसान रहता है, रिवाइज करना भी आसान रहता है, उसको स्टडी करना भी आसान रहता है। ये सब चीज़ों में कन्वीनियंस आ जाएगी। ओके, तो ऐसे ही लर्न करेंगे इसको।
श्वेता, बुक्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वैसे तो कोई पढ़ेगी एक आधी मैं आपको बता दूंगी, पर आपको सब क्लास में कराएंगे ना। ये आपको कोड दिया हुआ है आपको यहाँ पे, आप पढ़ लेना साथ में, बस सारा मटेरियल वगैरह, class, live classes, recorded classes सब मिल जाएंगी आपको यहाँ पे श्वेता, कोई इशू नहीं है। ओके, टेंशन नहीं लेनी आपने। हाँ जी, इतना मटेरियल दिया, इतना मटेरियल बताओ एक जगह से मिलता आपको? ये सारा मेरा तो सालों का इकट्ठा किया हुआ मटेरियल है, ये इतना सारा मटेरियल एक सोर्स में नहीं मिलेगा आपको, जो मैंने यहाँ वहाँ हर जगह से इकट्ठा कर रखा है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। उनका फोर्थ या जो फाइनल लिटरेरी फेज है वो उनकी डेथ तक आ जाता है। इसमें उन्होंने अपने कुछ लास्ट प्लेज लिखे हैं, जैसे कि Pericles, Cymbeline, the Winter's Tale and the Tempest. The Tempest को उनका लास्ट प्ले कंसिडर किया जाता है। The Tempest को उनका last complete written play consider किया जाता है, वो वाला प्ले जो उन्होंने खुद अपने हाथों से फाइनली लिखा था। मैं आपको बता दूं, रोज़ आपको यूट्यूब पे, अगर हम यूट्यूब की बात करें, इसी चैनल पे मैं आपको 4 PM to 5 PM मिलूंगी। हमारा जो ऑनलाइन बैच है, जो ऑनलाइन पेड बैच है, उसमें मैं आपको 12 PM to 1 PM मिला करूँगी। ओके, ये मेरे बैच के टाइमिंग्स हैं, आप लोग सब नोट कर लें। यूट्यूब पे रोज़ इसी वक्त इसी समय 4 से 5 के बीच में आपको मिलूंगी। और जो पेड क्लासेस हम शुरू करेंगे, ऑनलाइन हमारा कोर्स, हमारा बैच शुरू होगा 500 लकी स्टूडेंट्स के साथ, वो मैं पढ़ाया करूँगी आपको 12 से 1, 12 से 3 में आपका पूरा इंग्लिश कवर हो जाएगा। Thank you Pooja, thanks a lot. I hope it is helping you in some way और the other. Okay, हाँ जी, चलिए। तो उनका लास्ट प्ले किसको वैसे कंसिडर किया जाता है? The Tempest को। ये लास्ट के कुछ प्लेज उन्होंने लिखे हैं। Henry the Eighth and the Two Noble Kinsmen came out in collaboration with Fletcher. John Fletcher, लिख देती हूँ पूरा नाम यहाँ पे, जॉन फ्लेचर नाम के ये एक प्ले राइट थे, ड्रामेटिस्ट थे। उनके साथ कोलैबोरेट करके विलियम शेक्सपियर ने अपने ये जो कुछ लास्ट प्लेज हैं, हेनरी the eighth और टू नोबल किंग्समैन, ये लिखे थे। ओके, ये उनका लास्ट और फाइनल लिटरेरी फेज है। फिर 23 अप्रैल 1616 में उनकी डेथ हो जाएगी। ये सारे ईयर्स आपने याद रखने हैं। होली ट्रिनिटी चर्च में उनको दफनाया जाएगा। ये सारी इंफॉर्मेशन आपने याद रखनी है, ठीक है। पूजा, आप पेज को सब्सक्राइब कर दो, रोज़ 4 से 5 इस क्लास में आ जाना, ठीक है ना पूजा। क्लास को सब्सक्राइब, इस पेज को सब्सक्राइब कर दो, रोज़ 4 से 5 यहाँ पे आ जाना। Okay, good evening Kushal, welcome to the class. हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते हैं।
अब जहाँ तक बात है उनके प्लेस की, वो तो मैंने मेजर आपको लिटरेरी फेजेस बता दिए। अब देखिए उनके सॉनेट्स और उनकी पोएम्स, उसके बारे में जानते हैं क्या है। तो उन्होंने जो है अपनी ये फेमस जो सॉनेट्स हैं, पहले उनकी पब्लिकेशन 1609 में करा दी थी। टोटल हमारे पास विलियम शेक्सपियर के 154 सॉनेट्स हैं। 154 में से number 1 to 126 are dedicated to a fair youth, किसी फेयर यंग मेल को डेडिकेटेड है। सॉनेट्स 127 टू 154, लास्ट के जो 27 उनके सॉनेट्स हैं, they are dedicated to a dark lady. Okay, इनकी थीम तो फेयर यूथ वाले जो इनिशियल हैं, जो इनिशियल 126 सॉनेट्स हैं, लाइटर थीम के हैं, लव की थीम ज़्यादा है उनमें, थोड़ा सिंपल है उनकी थीम्स। लास्ट के जो 27 सॉनेट्स हैं वो किसी डार्क लेडी को डेडिकेटेड है और थोड़ा सा अनरिक्विटेड लव है, थोड़ा सा इसमें सीरियसनेस का एलिमेंट आ जाता है। ये जो फेयर यूथ है, ये कहते हैं विलियम हर्बर्ट हो सकते थे the Earl of Pembroke, William Herbert हो सकते थे the earl of Pembroke. कहते हैं ये जो फेयर यूथ है वो हर पोएम के नीचे लिखते थे, विलियम शेक्सपियर लिखते थे डेडिकेटेड टू WH। तो ये WH probably कौन थे? William Herbert, the Earl of Pembroke. ये भी आपका क्वेश्चन आ सकता है, आपने याद रखना है। Sudipta, I think I've taken a class on history of English literature on my UGC NET paper. हमारा adda247 का एक और पेज है UGC NET adda247 के नाम से, एक और YouTube page है हमारा, उस पर मैंने अपनी 3-4 दिन पहले, हफ्ता पहले क्लास ली है ऑफ इंग्लिश लिटरेचर, आप वहाँ जाके देख सकते हो। ओके ना, ध्यान रखना है इस बात का। हाँ जी, तो उनके जो सॉनेट्स थे उसके साथ एक पोएम भी अटैच थी, अ लवर्स कंप्लेंट। ये नाम आ सकता है पेपर में, आपसे पूछा जा सकता है कि ये पोएम कौन सी, उस पोएम का क्या नाम था जो उनके सॉनेट सीक्वेंस के साथ अटैच था। तो आपने क्या आंसर करना है, उसका नाम था अ लवर्स कंप्लेंट। ओके, उनकी पोएम है बड़ी फेमस ये, the Phoenix and the Turtle. The Phoenix and the Turtle 1601 में उन्होंने पब्लिश कराई थी। It is considered to be the first metaphysical poetry of English literature. अब जो नेट के लिए तैयारी कर रहे हैं उनको तो वैसे आइडिया होगा इस बात का कि मेटाफिजिकल पोइट्री क्या है, पर जिनको नहीं आइडिया मैं आपको एक बार बता देती हूँ। Metaphysical poetry is a school of poetry that developed in the Caroline age of English literature. इस पीरियड में there were major writers like John Donne, Andrew Marvell etcetera, George Herbert, Richard Crashaw.
ये लोग जो हैं अपनी पोएम्स या तो रिलीजियस या फिर लव थीम्स पे लिखते थे, and they used to employ metaphysical conceits in order to create a sense of metaphor in their poetry. तो जो पहली इंग्लिश लिटरेचर की मेटाफिजिकल पोइट्री है वो मेटाफिजिकल पोएट्स की नहीं है, वो विलियम शेक्सपियर की है। कौन सी है? The Phoenix and the Turtle. किस ईयर में पब्लिश हुई थी? 1601 में। तो ये आपने सब याद रखना है। देखिए, मैंने आपके लिए आज एमसीक्यूज भी प्रिपेयर किए थे। एमसीक्यूज तो नहीं लगता मुझे आज होने वाले हैं, एमसीक्यूज हम नहीं कर पाएंगे, एमसीक्यूज कल की क्लास में कर लेते हैं। ओके, मैंने आज आपके लिए एमसीक्यूज प्रिपेयर किए थे बट वो कल की क्लास में हो पाएंगे। आज हमने काफ़ी सारा मटेरियल कवर किया है और मुझे लगता है काफ़ी सफिशेंट है, क्योंकि आप सबकी भी देखो इन्फॉर्मेशन का एक लिमिट होगी कि कितनी इन्फॉर्मेशन दिमाग में जा सकती है। मैं आपको फिर से बता दूं डियर फ्रेंड्स कि हमारे जितनी भी क्लासेस हैं अब उनका पेड ऑनलाइन कोर्स बैच हम लोग शुरू कर रहे हैं फ्रॉम 22 जून, जिसमें इंग्लिश लिटरेचर कवर कराऊंगी मैं और जो ग्रामर का पार्ट है वो कवर कराएंगी निधि मैम। ये जो हमारे कोर्सेज शुरू हो रहे हैं, रोज़ आपको 12 से 3 ये पढ़ने को मिलेगा, 12 से 1 इसमें मेरी क्लास रहा करेगी, आप मुझसे पढ़ पाएंगे। और ये जो कोर्स है अप्रॉक्सीमेटली हमने 8 से 9 हज़ार के बीच का लॉन्च किए हैं दोनों कोर्सेज, लेकिन हमने आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी एक छोड़ी है यहाँ पे। अगर आप ये कोड यूज़ करते हो Y542 तो आपको 78% का डिस्काउंट मिलेगा। ये डिस्काउंट को ज़रूर अवेल करना, क्योंकि इसके बाद जो आपका ये कोर्स है वो तकरीबन तकरीबन 2200 से 2300 रुपये का पड़ जाएगा, बस इतने का ही पड़ेगा, ये बहुत सस्ता पड़ जाएगा, ठीक है। तो ये आप लोगों ने एक बार वेबसाइट पे जाके इस कोर्स को चेक ज़रूर करना है। और जाना कैसे है उसके ऊपर मैंने कल एक क्लास ली है, कल वाली जो मेरी क्लास है इसी टाइम की, जिसमें कि मैंने UP TGT PGT English की प्रिपरेशन पे क्लास ली है, उसमें मैंने सारा समझाया है कि वेबसाइट पे जाओगे, उसके बाद ऑल कोर्सेज पे क्लिक करोगे, टीचिंग पे क्लिक करोगे, UP TGT PGT, वहाँ आपको मेरा ये कोर्स मिलेगा। तो ज़रूर इस कूपन कोड को यूज़ करना मत भूलना, वरना थोड़ा ज़्यादा, काफ़ी ज़्यादा पैसे देने पड़ जाएंगे। 77-78% का डिस्काउंट मिल रहा है, करो ना यार यूज़, क्या दिक्कत है। <laughs> ठीक है, चलो that's all for today everybody, thank you so much for joining with me. कल हम लोग शेक्सपियर की क्लास को और आगे लेकर जाएंगे और शेक्सपियर के कुछ MCQs को भी सॉल्व करेंगे, क्योंकि इन क्लासेस में मैं ना कि सिर्फ आपको मटीरियल देना चाहती हूँ, पर चाहती हूँ आपकी प्रैक्टिस और रिविजन भी साथ के साथ हो जाए। आप सब जो मेरे साथ जुड़े, मुझे बहुत अच्छा लगा आप लोगों से मिलके। कल इसी वक्त इसी जगह हम फिर से मिलेंगे। I am Professor Aishwarya Puri signing off. Till then take care, bye bye.